नमस्कार, बंदिना जोशी चेनल पर आपका स्वागत है आज मैं बनाऊंगी ये जो कच्च्या आलू हैं इनको मैंने कद्दू करके रख लिया है दो कच्च्या आलू लिये हैं और ये 5 पीली मिर्ची लिये हैं इसकी मैं नमकीन सेव बनाना बताऊंगी आलू की भुजया तो आपने खाई होगी लेकिन कच्च्या आलू की नमकीन सेव मैं आप पहली बारी देख रहे हैं जो आपने कभी न देखियोगी न कभी खाई होगी तो चलिए आज हम बनाते हैं कच्च्या आलू की नमकीन सेव यह पीली मिर्ची को दर-दरा पीस लेंगे यहने दो कटोरी बेशन लिया है अब इसमें हम डालेंगे हींग और यह स्वादनुसा नमक डाल दिया हमने और यह अजवाइन डाल दी और यह जो हमने आलू कंदू कस करके रखे हैं इसको निचोड़के और यह डाल देते हैं और यह पीली मिर्ची जो हमने पीस ली थी वो भी इसमें डाल देते हैं अब इसको हमने अच्छे से मिक्स कर लिया है यह पुरा हमने मिक्स कर लिया है अब इसमें थोड़ा सा लाल मिर्च पाउडर डाल लेंगे अगर आप कम खाते हो तो मिर्ची केवल हरी मिर्ठी ही जो डली वो ही डालें लाल मिर्च ना डालें और अब इसमें हम थोड़ा सा तेल डालेंगे क्योंकि बीना मौन के जो है सेव कोई सी भी बनाए तो वो खसता नहीं बनती है इसकी जो consistency है यह ऐसी रहेगी क्योंकि आलू और मिर्ची दोनों ही उसमें माइस्टेर रहता है इसलिए पानी इसमें बिल्कुल नहीं डाला है और मौन के लिए थोड़ा सा तेल डाला है अब यह मैंने जारा लिया है और इस पर थोड़ा पानी कहाँ ठेल दूगी और यह हमा तेल हो गया गरम हम में इस पर सेव निकालोंगी आज को बहुत तेज होना चाहिए अगर तेज नहीं होगी तो हमाई सेव अच्छी नहीं बनेंगी और यह मोटे धारे सही अच्छी नहीं है आप चाहें तो बोजे दूसकी तेली आती उससे भी आप बना सकती है और यह हमाई सेव पूर के ओपर आ गई है यह देखें अब यह थोड़ी देर अच्छी सीख जाएगी अच्छी हो जाएगी इसके बाद सिरह हम निकालेगी यह देखें अब मैंने आज को बिलकुँ स्लो कर दिया है और यह अच्छी से चोकी आलू डले इसलिए थोड़ी ज्यादा देर शेखना पड़ता है इसको वरना यह अंदर से नरम रहेगी यह देखें यह देखें तो यह हमारी आलू पीली मिर्टी की सेव तयार है और यह देखें कितने अच्छी बनी है इसमें ज्यादा तेल भी नहीं लगा है बहुत खस्ता बनी है इसमें मोन भी कम डलता है क्योंकि आलू वैसे ही खस्ता पन देते हैं तो इस तरह से बनाएं अगर आपको लगे कि थोड़ी नरम हो रही है तो निकालने में तो आप एक बार और एक सेकंड आदे सेकंड के लिए गरम तेल में डाल के और वापिस इसक आपको आलू पीली मिच्ची की नमकीन सेव का वीडियो पसंद आया हो तो प्लीज आप इसे लाइक करें सब्सक्राइब करें और शेयर भी करें